हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं QNA video लेकर आया हूं। अगर आपके मन में भी कोई सवाल है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आज की वीडियो में पहला सवाल किया है टेक श्रेयस ने। मैंने all in one science class 10 का रिव्यू किया था। टेक श्रेयस उस वीडियो पर कमेंट करते हैं। इनका क्वेश्चन है कि सर इस बुक के आंसर करेक्ट हैं बोर्ड के पर्सपेक्टिव से? ऑल इन वन में जो क्वेश्चंस के आंसर दिए गए हैं उनकी प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी है और लैंग्वेज भी इजी है, इसलिए बोर्ड के पर्सपेक्टिव से आंसर बहुत अच्छे हैं। लेकिन ऑल इन वन बुक में दो ड्रॉबैक्स हैं। Number one, all in one book उस सिलेबस के हिसाब से लिखी गई है जो cbsE ने 31 मार्च को रिलीज़ किया था, लेकिन cbsE ने जुलाई के मंथ में अपना सिलेबस फिर से रिड्यूस किया और उस समय तक all in one book publish हो चुकी थी और मार्केट में आ गई थी, इसलिए ये books according to reduced syllabus नहीं है। अगर आप all in one book purchase करते हैं तो cbsE ने जो टॉपिक जुलाई के मंथ में डिलीट किए थे वो टॉपिक आपको खुद क्रॉस करने पड़ेंगे। ऑल इन वन बुक का दूसरा ड्रॉबैक ये है कि इस बुक में केस बेस्ड क्वेश्चंस नहीं हैं। इनफैक्ट 2021 board exam में जो केस बेस्ड क्वेश्चन आएंगे वो आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे, सिर्फ Sample Papers के बीच में मिलेंगे। अगला सवाल किया है नीतू मनहास ने। मैंने एक वीडियो बनाई थी best books for class 10, उस वीडियो पर ये कमेंट करते हैं, सर question bank के बारे में कुछ बताएंगे क्या? नीतू जी, question bank एक कलेक्शन होता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और गुड क्वालिटी क्वेश्चंस का। ये question bank स्टूडेंट्स, टीचर और एग्जामिनर तीनों के लिए यूजफुल है, क्योंकि स्टूडेंट्स को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और गुड क्वालिटी क्वेश्चंस मिल जाते हैं और टीचर्स को गुड क्वालिटी क्वेश्चंस मिल जाते हैं स्टूडेंट्स को जज करने के लिए। कई बार ऐसा भी होता है कि एग्जामिनर board exam में इन question bank से डायरेक्ट क्वेश्चन उठाकर डाल देता है। इसलिए आपने अपने सीनियर से कई बार सुना होगा कि मैंने सिर्फ question bank किए थे और मैंने एग्जाम में 80% से भी ज़्यादा मार्क्स स्कोर कर लिए। मार्केट में बहुत से पब्लिशर्स हैं जो question bank पब्लिश करते हैं, लेकिन educart, ओसवाल और एग्जाम आइडिया इन तीनों के question bank ज़्यादा पॉपुलर हैं। मैंने इन तीनों के question bank का रिव्यू किया है और उनका कंपैरिजन भी किया है। उस कंपैरिजन वीडियो में मैंने आपको क्लियरली बताया था कि कौन सा question bank किस एरिया में ज़्यादा अच्छा है और कौन से स्टूडेंट्स को कौन सा question bank लेना चाहिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप मेरे चैनल में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। अगला कमेंट किया है रेखा लालवंती जी ने। ये कहती हैं, I completed R D Sharma twice in a year of class tenth. Rekha ji, आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि दो बार आर डी शर्मा सॉल्व करके आपको एग्जामिनेशन हॉल में क्या बेनिफिट हुआ और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कितना बेनिफिट हुआ। आपका एक्सपीरियंस आपके जूनियर्स के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा। अगला सवाल किया है आदित्य महेश्वरी जी ने। मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने N C E R T text book में डिलीटेड टॉपिक शो किए थे, साथ ही मैंने आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताए थे और cbsE ने जो ऑफिशियल Sample Paper रिलीज़ किया था उस Sample Paper में कौन से टॉपिक में से क्वेश्चन आए थे वो टॉपिक मैंने N C E R T text book में मार्क करवाए थे। उस वीडियो पर ये कमेंट करते हैं, which questions are deleted in construction chapter, please tell me. Aditya ji, मैंने उस वीडियो में हर एक चैप्टर के बारे में आपको बताया था कि कौन से टॉपिक डिलीटेड हैं, कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और cbsE का जो ऑफिशियल Sample Paper है कौन से टॉपिक में से उस Sample Paper में क्वेश्चन पूछे गए थे। इसलिए आप उस वीडियो को पूरा देखें, आपको आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन किया है मुस्कान गोयल ने। ये कहती हैं, educart sample paper और question bank. मुस्कान जी, मुझे इसी टॉपिक पर बहुत से कमेंट्स आते हैं जो पूछते हैं सर question bank ले या Sample Paper लें। इसलिए मुझे लगता है कि बहुत से स्टूडेंट्स कंफ्यूजन में हैं कि उन्हें Sample Paper लगाना चाहिए या question bank लगाना चाहिए। इस बात का आंसर आप अच्छी तरह से तभी समझ पाएंगे अगर आपको Sample Paper और question bank के बीच में सिमिलैरिटीज़ भी पता होंगी और डिफरेंसेस भी पता होंगे। इसलिए सबसे पहले मैं आपको Sample Paper और question bank के बीच में सिमिलैरिटीज़ बताऊंगा और डिफरेंसेस बताऊंगा। उसके बाद आप आसानी से समझ पाएंगे कि आपको क्या लगाना चाहिए। सबसे पहले बात सिमिलैरिटीज़ की करते हैं। Question bank और Sample Paper दोनों के बीच में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और क्वालिटी क्वेश्चंस मिलेंगे। इनफैक्ट Sample Paper और question bank के बीच में 60 टू 70% क्वेश्चंस सेम होते हैं। डिफरेंस केवल क्वेश्चंस की ऑर्गेनाइजेशन में होता है। Sample Paper के बीच में क्वेश्चंस डिफरेंट वे में ऑर्गेनाइज किए गए होते हैं और question bank के बीच में क्वेश्चंस अलग वे में ऑर्गेनाइज किए गए होते हैं। अब हम एक्स्ट्रा मटेरियल की बात करते हैं। Sample Paper और question bank दोनों में हमें सेम एक्स्ट्रा मटेरियल मिलता है, यानी कि mind maps, revision notes, previous year solve papers और टॉपर्स हैंड रिटन सॉल्यूशन। ये सभी चीज़ें आपको question bank में भी मिलेंगी और Sample Paper के बीच में भी मिलेंगी। अब हम डिफरेंसेस की बात करते हैं।
Question bank स्टैटिक होता है, यानी कि जो question bank इस साल होगा नेक्स्ट ईयर भी अप्रोक्सीमेटली सेम question bank होगा, कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगी। लेकिन Sample Paper डायनेमिक होता है। cbse हर साल एक Sample Paper रिलीज़ करती है और जो board exam होता है वो उसी Sample Paper के अकॉर्डिंग होता है। इसलिए Sample paper book इस cbse के Sample Paper को फॉलो करती हैं। जब आप एग्ज़ाम लाइक कंडीशन में Sample Paper लगाते हैं और Sample Paper लगाने के बाद जब आप अपने आंसर्स को चेक करके अपने आप को इवेल्युएट करते हैं तो आप अपनी प्रेपरेशन को जज कर सकते हैं। लेकिन question bank की हेल्प से आप अपनी प्रेपरेशन को जज नहीं कर सकते। साथ ही जब आप Sample Paper लगाते हैं तो आप टाइम मैनेजमेंट भी सीख जाते हैं। Question bank हमें टाइम मैनेजमेंट नहीं सिखाता। अगर हम board exam 2021 की बात करें तो cbse ने जो Sample Paper रिलीज़ किया था उसमें very short answer type question और केस बेस्ड क्वेश्चन की वेटेज ज़्यादा है, लेकिन question bank के बीच में केस बेस्ड क्वेश्चंस नहीं दिए गए हैं। साथ ही जो very short answer type questions हैं उनकी वेटेज कम है। इसलिए 2021 board exam के पर्सपेक्टिव से अगर हम देखें तो Sample Paper question bank के कंपैरिजन में ज़्यादा रिलेवेंट है। अगर आपने इन दोनों में से एक ही बुक को परचेज करना है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप Sample Paper लीजिए। आपका क्वेश्चन था educart Sample Paper या question bank, तो मैं आपसे कहूंगा कि अगर आप दोनों में से एक ही बुक रीड करना चाहते हैं तो educart Sample Paper. आज की वीडियो में इतना ही। Thank you.